Hello friends, welcome to dear madam. TET preparation की सीरीज़ में हम ईवीएस यानी एनवायरमेंटल स्टडीज़ का पोर्शन पढ़ रहे हैं, जिसमें हम प्राइमरी की CLASS 6 की बुक पृथ्वी और हमारा जीवन के चैप्टर्स पढ़ रहे हैं और उन चैप्टर्स से रिलेटेड TET CTET में जितने पुराने क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका सेट भी सॉल्व करते जा रहे हैं। अभी तक हमने 5 चैप्टर्स कवर किए हैं, आज हम देखेंगे सिक्स्थ चैप्टर। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो आपको आइडिया हो गया होगा कि लास्ट के जितने क्वेश्चन सेट्स हमने सॉल्व किए हैं वो टॉपिक से कितने ज़्यादा रिलेटेड हैं, यानी प्राइमरी की बुक से क्वेश्चंस कितने ज़्यादा फ्रेम हो रहे हैं। चलिए इसी सीरीज़ में आज हम देखेंगे पार्ट 6, पृथ्वी के परिमंडल यानी REALMSOFEARTH. समस्त भूमंडल यानी पृथ्वी को चार परिमंडलों यानी रिलम्स में बांटा जाता है। पृथ्वी का ठोस भाग जहां हम रहते हैं उसे स्थलमंडल यानी LITHOSPHERE कहते हैं। वहीं जल वाले भाग को जलमंडल यानी HYDROSPHERE कहते हैं। पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए वायु के आवरण को वायुमंडल यानी ATMOSPHERE कहते हैं। वहीं पृथ्वी का वह भाग जहां ये तीनों मंडल एक दूसरे से संपर्क में आते हैं उसे जैवमंडल यानी BIOSPHERE कहते हैं। अब चलिए हम पृथ्वी की संरचना के बारे में देख लेते हैं। पृथ्वी के केंद्र को क्रोड यानी कोर कहते हैं। वहीं कोर के ऊपर की परत को मैंटल कहते हैं। मैंटल के बाहर की परत को भूपरपट्टी यानी क्रस्ट कहते हैं। पृथ्वी के चारों परिमंडलों के नाम की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है, जिसमें लिथोस का अर्थ होता है पत्थर, जो LITHOSPHERE बनाता है। एटमॉस का अर्थ होता है वाष्प, जिससे ATMOSPHERE शब्द की उत्पत्ति होती है, और ह्यूडर का अर्थ होता है जल, जिससे HYDROSPHERE, और बायोस का अर्थ होता है जीवन, यानी यही शब्द BIOSPHERE बनाता है। चलिए अब देख लेते हैं हम स्थलमंडल यानी LITHOSPHERE के बारे में। पृथ्वी के ठोस भाग को स्थलमंडल कहते हैं। यह पृथ्वी की ऊपरी परत में पाई जाने वाली चट्टानों और मिट्टी से मिलकर बना होता है। इसमें जीवों के लिए उपयोगी पोषक तत्व पाए जाते हैं। फ्रेंड्स, इस पैराग्राफ से CTET में एज it is question बना है, इसलिए एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। स्थलमंडल को दो मुख्य भागों में बांटा जाता है, पहला महाद्वीप यानी कॉन्टिनेंट और दूसरा महासागर बेसिन यानी ओशन बॉटम।
महाद्वीप कॉन्टिनेंट यानी जो भी बड़े स्थलीय भूभाग हैं, बड़े-बड़े लैंड मासेस हैं, उनको महाद्वीप यानी कॉन्टिनेंट कहते हैं। वहीं महासागर बेसिन यानी ओशन बॉटम महासागर की तलहटी में पाए जाने वाला भूभाग है। इन दोनों को मिलाकर हमारे स्थलमंडल का निर्माण होता है। चलिए आप देख लेते हैं CONTINENTS यानी महाद्वीप के बारे में। पृथ्वी पर सेवन CONTINENTS पाए जाते हैं। ये रही इनकी लिस्ट। ये हैं Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe और ऑस्ट्रेलिया। इन्हें एरिया के साइज़ के हिसाब से ही अरेंज किया गया है, यानी ASIA सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, वहीं ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा। इन सातों CONTINENTS का मैक्सिमम पोर्शन यानी लैंड एरिया हमारे नॉर्थ हेमिस्फीयर यानी उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है। चलिए अब हम इन सातों CONTINENTS का मैप में लोकेशन देख लेते हैं। सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है ASIA, फिर AFRICA, फिर आता है NORTHAMERICA, उसके बाद SOUTHAMERICA, नीचे के साइड में है ANTARCTICA, उसके बाद आता है EUROPE और साइज़ में सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है ऑस्ट्रेलिया। फ्रेंड्स, इन CONTINENTS का मैप में लोकेशन जानना भी बहुत ज़रूरी होता है। वैसे ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे यूपीपीसीएस से लेकर के प्राइमरी TET में कम से कम दो से तीन क्वेश्चंस तो बनते ही बनते हैं, इसलिए इस चैप्टर को बहुत ही ध्यान से समझिएगा। इस टॉपिक में जितने भी प्लेसेस आएंगे उनका लोकेशन हम मैप में देखते हुए चलेंगे। चलिए अब एक एक करके हम सारे CONTINENTS को देख लेते हैं और इसमें जितने भी इम्पोर्टेंट प्लेसेस आएंगे उनको हम मैप में मार्क करते हुए भी चलेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे ASIA के बारे में। ASIA वर्ल्ड का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। ये नियर अबाउट वन थर्ड पूरे वर्ल्ड का एरिया कवर करता है और वहीं सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन ASIA में पाई जाती है। इसमें बहुत सारे बड़े-बड़े कंट्रीज़ हैं जैसे China, Iran, Japan. Asia continent के नॉर्थ में नॉर्थ पोल जहां आर्टिक ओशन है और साउथ में इंडियन ओशन है। इंडियन ओशन इंडिया के नाम पर रखा गया है। ASIA के वेस्ट में EUROPE कॉन्टिनेंट है। EUROPE और ASIA को मिलाकर यूरेशिया कहा जाता है, जिसे इस लाइन से डिफरेंशिएट किया गया है। वर्ल्ड का सबसे highest mountain range Himalayas Asia continent का हिस्सा है। हिमालयास का सबसे हाईएस्ट पीक है माउंट एवरेस्ट, जो कि ASIA का हिस्सा है। इसकी हाइट है eight eight four eight metres. ये कई बार एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है।
यहाँ बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेटोज भी हैं, जैसे तिब्बत प्लेटो, पामीर प्लेटो और डेक्कन प्लेटोज। पामीर प्लेटो को रूफ ऑफ the world कहा जाता है। फ्रेंड्स, कई बार पामीर प्लेटो के साथ तिब्बत प्लेटो को भी कंफ्यूज किया गया है। अगर ऑप्शंस में दोनों अलग-अलग दिए हैं तो आप दोनों को टिक लगा सकते हैं, लेकिन अगर एक ही क्वेश्चन में दोनों ऑप्शंस दे देता है तो आप मोस्ट प्रोबेबली पामीर का पठार यानी पामीर प्लेटो को ही टिक लगाएं। ASIA कॉन्टिनेंट में बहुत सारी इंपॉर्टेंट नदियां बहती हैं जिनका लोकेशन कई बार एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, तो चलिए इन्हें भी मार्क कर लेते हैं। गंगा, यमुना और ब्रह्मपुत्रा इंडिया में बहने वाली नदियां हैं। वहीं सतलज और सिंधु पाकिस्तान से शुरू होकर के इंडिया में एंटर करती हैं और तिब्बत की ओर मुड़ जाती हैं। दजला फरात इराक की नदी का नाम है जिसका नाम बदल करके टिग्रिस कर दिया गया है। हुआंगहो नदी चाइना में बहने वाली नदी है। वहीं इरावडी म्यांमार की नदी का नाम है। चलिए अब देखते हैं हम सेकंड कॉन्टिनेंट AFRICA. ASIA के बाद यह दूसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। उष्णकटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल जोन में पाए जाने की वजह से ये बहुत ही गर्म महाद्वीप है। यहाँ खनिज पदार्थ एवं शक्ति के साधन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी होने की वजह से ही यहाँ पे सहारा डेजर्ट और बहुत ज़्यादा फैले हुए घास के मैदान पाए जाते हैं। जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट इस कॉन्टिनेंट से पूछा जाता है वो ये कि इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न इस कॉन्टिनेंट से गुजरता है। AFRICA के बहुत सारे लोकेशंस को एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है, इसलिए इन्हें मैप में जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए इन्हें देखते हुए एक एक करके मार्क कर लेते हैं। सहारा डेजर्ट जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट है वो AFRICA के नॉर्थ वेस्ट में है। वर्ल्ड की सबसे लंबी नदी नील भी इसी कॉन्टिनेंट में बहती है। कुछ और भी बहुत इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं जिसका नाम जानना ज़रूरी है। नाइजर, कॉन्गो, लिम्पोपो और जैम्बजी रिवर भी AFRICA में ही बहती है। विक्टोरिया फॉल जैम्बजी रिवर के ऊपर है। फ्रेंड्स, इस पॉइंट को तो आप बिल्कुल रट लीजिए। कॉन्गो रिवर इक्वेटर को दो बार काटती है, वहीं Limpopo river tropic of Capricorn को दो बार काटती है। AFRICA के पिरामिड्स वर्ल्ड फेमस हैं। वहीं ह्यूमन ओरिजिन और ह्यूमन सिविलाइजेशन का जो डेवलपमेंट है यानी मानव का जन्म और उसका विकास इसी महाद्वीप पे हुआ। इसके बाद से मानव यहाँ से जाकर दूसरे महाद्वीप में बसना शुरू कर दिया। AFRICA का टू थर्ड पार्ट इक्वेटर के नॉर्थ में है, वहीं वन थर्ड पार्ट इक्वेटर के साउथ में है।
AFRICA के वेस्ट में अटलांटिक ओशन और ईस्ट में इंडियन ओशन है। AFRICA के नॉर्थ में मेडिटेरेनियन सी और नॉर्थ ईस्ट में रेड सी बहती है। मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को सुएज कैनाल जोड़ती है आपस में। चलिए अब देखते हैं NORTHAMERICA के बारे में। NORTHAMERICA थर्ड सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। निकला वो इंडिया की खोज करने था, लेकिन खोजते खोजते वो वेस्ट इंडीज़ पहुंच गया, जो कि एक ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है NORTHAMERICA के ईस्ट साइड में। NORTHAMERICA वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा डेवलप्ड कॉन्टिनेंट है। NORTHAMERICA के वेस्ट में प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशन बहती है और ईस्ट में नॉर्थ अटलांटिक ओशन। इस कॉन्टिनेंट के नॉर्थ में आर्टिक ओशन, जिसे नॉर्थ पोल ओशन भी कहते हैं। इस कॉन्टिनेंट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। पनामा कैनाल NORTHAMERICA और SOUTHAMERICA के बीच बहती है, जो पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन को आपस में जोड़ती है। रॉकी माउंटेन्स और अपलेचियन माउंटेन्स NORTHAMERICA के इम्पॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस हैं। वहीं मिसिसिपी और मिसौरी रिवर इम्पॉर्टेंट नदी है NORTHAMERICA की। चलिए मैप में इनका लोकेशन देख लेते हैं। रॉकी माउंटेन्स NORTHAMERICA के वेस्ट में और अपलेशियन माउंटेन्स NORTHAMERICA के ईस्ट साइड में है। वहीं मिसिसिपी और मिसौरी रिवर नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में बहती है। चलिए अब देखते हैं हम SOUTHAMERICA के बारे में। SOUTHAMERICA NORTHAMERICA के साउथ डायरेक्शन में पड़ता है। इस कॉन्टिनेंट का मैक्सिमम पार्ट दक्षिणी गोलार्ध यानी साउथ हेमिस्फीयर में पड़ता है। यहाँ की अमेज़न घाटी वर्ल्ड फेमस है, जो अपनी वनस्पतियों और घने वन के लिए प्रसिद्ध है। वर्ल्ड का सबसे longest mountain range Andes South America में है। वहीं वर्ल्ड का सबसे highest mountain range Himalayas Asia continent का हिस्सा है। इक्वेटर SOUTHAMERICA के नॉर्थ पार्ट से होकर गुजरती है। चलिए ये सारी चीज़ें हम मैप में लोकेट कर लेते हैं। SOUTHAMERICA के वेस्ट में पैसिफिक ओशन है, वहीं ईस्ट में अटलांटिक ओशन। SOUTHAMERICA के नॉर्थ में गल्फ ऑफ मैक्सिको और करीबियन सी है। वहीं इसके साउथ साइड में ANTARCTICA कॉन्टिनेंट है। अमेज़न बेसिन SOUTHAMERICA के नॉर्थ पोर्शन को कवर करता है, जिसको टच करते हुए ही एंडीज माउंटेन रेंज नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन तक फैला हुआ है। चलिए अब देखते हैं हम EUROPE कॉन्टिनेंट।
इस कॉन्टिनेंट के ईस्ट में यूरल और कॉकेसस माउंटेन है, जो EUROPE को ASIA कॉन्टिनेंट से अलग करता है। EUROPE के नॉर्थ में आर्टिक ओशन और साउथ में मेडिटेरेनियन सी है। EUROPE में बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं, जैसे England, Italy, Germany, Portugal, Poland, France, Sweden, Norway etcetera. Russia जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंट्री है, ये दो CONTINENTS में फैली हुई है। ये ईस्ट साइड में ASIA से ले करके वेस्ट में EUROPE तक फैली हुई है। चलिए अब देखते हैं हम ANTARCTICA कॉन्टिनेंट। ये कॉन्टिनेंट साउथ पोल के आसपास फैला हुआ है। साउथ पोल के पास होने की वजह से ये महाद्वीप साल भर मोटी बर्फ़ की सफ़ेद चादर से ढका रहता है, इसलिए इंसान का यहाँ पर रहना बहुत कठिन है। फिर भी यहाँ पे बहुत देशों ने अपने रिसर्च सेंटर्स इस्टेब्लिश किए हैं। भारत ने भी यहाँ पे तीन ऐसे रिसर्च सेंटर्स खोले हैं जिनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछता है, TET में इससे क्वेश्चन बन चुका है। इन रिसर्च सेंटर्स के नाम हैं दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। आप मैप में भी इसका लोकेशन देख लीजिए। चलिए अब देख लेते हैं हम लास्ट कॉन्टिनेंट जो है ऑस्ट्रेलिया। ये सारे CONTINENTS में सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है। कंगारू यहाँ का नेशनल एनिमल है। ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट इक्वेटर के साउथ साइड में पड़ता है। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न इस कॉन्टिनेंट को लगभग बीच से क्रॉस करती है। इस कॉन्टिनेंट को आइलैंड कॉन्टिनेंट भी कहा जाता है क्योंकि ये चारों तरफ से ओशन से घिरा हुआ है। ऑस्ट्रेलिया के रिवर्स के बारे में बात करें तो डार्लिंग और मरे दो इम्पॉर्टेंट नदियां हैं। वहीं ग्रेट डिवाइडिंग रेंज यहाँ का माउंटेन है। इस कॉन्टिनेंट के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में वर्ल्ड की सबसे बड़ी रीफ, जिसे ग्रेट बैरियर रीफ कहते हैं या हिंदी में प्रवाल भित्ति कहते हैं, पाई जाती है। ऑस्ट्रेलिया के वेस्ट डायरेक्शन में इंडियन ओशन और ईस्ट डायरेक्शन में पैसिफिक ओशन पाया जाता है। इसलिए ये भी कह सकते हैं कि ग्रेट बैरियर रीफ का लोकेशन पैसिफिक ओशन है। ऑस्ट्रेलिया के साउथ साइड में लोकेशन होने की वजह से जब भारत में ठंड पड़ती है तो ऑस्ट्रेलिया में गर्मी होती है। तो फ्रेंड्स, इस कॉन्सेप्ट से TET में क्वेश्चन भी बन चुका है कि वो कौन सा देश है जहां गर्मियों में क्रिसमस मनाई जाती है। तो फ्रेंड्स, जब सारे देश में ठंडक में क्रिसमस मनाई जा रही होती है तो उस समय ऑस्ट्रेलिया में गर्मी पड़ रही होती है। इस वजह से ऑस्ट्रेलिया वो देश है जहां गर्मियों में क्रिसमस मनाई जाती है।
तो फ्रेंड्स, हमने LITHOSPHERE यानी स्थलमंडल टॉपिक के अंडर में सातों कॉन्टिनेंट देखे। LITHOSPHERE को मेनली तीन लैंडफॉर्म्स में बांटा गया है, जो है पर्वत यानी माउंटेन, पठार यानी प्लेटो और मैदान यानी प्लेन्स। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं जलमंडल यानी HYDROSPHERE. हमारी पृथ्वी का वन फोर्थ हिस्सा यानी 29% लैंड है, वहीं थ्री फोर्थ यानी 71% हिस्सा वाटर है। जल का सबसे ज़्यादा हिस्सा महासागरों में स्थित है। हमारी पूरी पृथ्वी पर पांच महासागर हैं, जिसकी लिस्ट है। सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर, जिसे पैसिफिक ओशन कहते हैं। सेकंड है अटलांटिक, थर्ड है हिंद महासागर, फिर आर्टिक और दक्षिणी महासागर जिसे अंटार्कटिक ओशन भी कहा जाता है। सभी महासागर आपस में जुड़े हुए हैं, इसलिए समुद्री जल का स्तर सब जगह एक समान होता है। स्थल पर किसी भी स्थान की ऊंचाई या महासागर में किसी भी स्थान की गहराई को इसलिए समुद्र के तल से नापा जाता है। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर हिमालय पर्वत पर है, जिसे माउंट एवरेस्ट कहते हैं। ये समुद्री तल से 8,848 मीटर ऊंचा है। वहीं विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर में है, जिसे मेरियाना ट्रेंच कहते हैं। ये समुद्र तल से 11,022 मीटर गहरा है। हमारी पृथ्वी पर जलीय भाग अधिक है, इसलिए इसे नीला ग्रह कहते हैं। जल के तीन रूप होते हैं, ठोस जो बर्फ के रूप में होता है, द्रव्य यानी जल के रूप में, और वाष्प यानी गैस। चलिए अब देख लेते हैं जल चक्र यानी वाटर साइकिल। वाटर साइकिल का मतलब वाटर के जो तीनों फॉर्म्स हैं वो आपस में कन्वर्टेबल होते हैं, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होते रहते हैं। पृथ्वी का जल वाष्पीकरण यानी इवेपोरेशन के थ्रू ATMOSPHERE में जाता है, वहाँ पर कंडेंस होकर फिर से लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। इसको कंडेंसेशन या संघनन कहते हैं। कंडेंस वाटर फिर से रेन के रूप में नीचे आता है, जिसे वर्षण या प्रेसिपिटेशन कहते हैं। इसलिए इवेपोरेशन, कंडेंसेशन और प्रेसिपिटेशन ये तीनों आपस में इंटरकन्वर्टेबल है। चलिए फ्रेंड्स, तो अब हम शुरू करते हैं वायुमंडल यानी ATMOSPHERE. ATMOSPHERE nitrogen, oxygen, carbon dioxide और ऑर्गन गैसेस का बना हुआ एक कवरिंग होता है जो हमारी पृथ्वी के चारों ओर घेरे रहता है। ये कवरिंग पृथ्वी से 1600 किलोमीटर ऊंचाई तक फैला हुआ है और पृथ्वी के साथ ही घूमता रहता है।
ATMOSPHERE अलग-अलग लेयर्स में डिवाइडेड है, जैसे क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर, समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फियर, मध्य मंडल यानी मीसोस्फीयर, आयन मंडल यानी आयनोस्फीयर और बहिर्मंडल यानी एक्सोस्फीयर। ATMOSPHERE में नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन 21% और बाकी गैसेस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड और आर्गन ये सब मिला के 1% होती है। ATMOSPHERE से रिलेटेड कुछ और पॉइंट्स हैं जो बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। ऊंचाई बढ़ने के साथ-साथ हवा की डेंसिटी कम होती जाती है। इसी के साथ में एटमॉस्फेरिक प्रेशर और टेम्परेचर भी घटता चला जाता है। यही रीज़न है कि जब भी माउंटेनियर्स या पर्वतारोही पहाड़ों पे जाते हैं तो वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर्स ज़रूर ले जाते हैं। चलिए अब देखते हैं जैव मंडल यानी BIOSPHERE. पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे, मनुष्य, वनस्पतियाँ, ये सब आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करता है, अंतःक्रिया करता है और अनुकूल परिस्थितियों में अपना जीवन व्यतीत करते हैं। इसी सीमित क्षेत्र को जैव मंडल या BIOSPHERE कहते हैं। वे सभी जीव जंतु जो स्थल पे रहते हैं उन्हें स्थलीय जैव मंडल का हिस्सा कहा जाता है और वहीं महासागर, नदी व झील में रहने वाले विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं को जलीय जैव मंडल का हिस्सा माना जाता है। चलिए अब देख लेते हैं भूमंडलीय तापमान यानी ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज से जो स्मोक, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे हार्मफुल गैसेस निकलते हैं, ये जब ATMOSPHERE में ऐड होते हैं तो ये ATMOSPHERE का टेम्परेचर बढ़ा देते हैं। इसे ही ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हमने कवर किया CHAPTER 6 पृथ्वी के परिमंडल का THEORY PORTION। चलिए अब इससे रिलेटेड TET CTET में पूछे गए पुराने क्वेश्चंस का सेट सॉल्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये CHAPTER बहुत इंपॉर्टेंट है। हर एग्जामिनेशंस में इससे 2 से 3 क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, इसलिए हमारे क्वेश्चंस का सेट भी थोड़ा लंबा है। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थल मंडल की विशेषता नहीं है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, पृथ्वी का 97% जल स्थल मंडल में पाया जाता है। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, जैव मंडल के विषय में सबसे उपयुक्त कथन है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, भूमि, जल, वायु, पौधे और पशु। क्वेश्चन नंबर 3, भूमि की एक सकरी पट्टी जो दो बड़े भूखंडों को जोड़ती है उसे जाना जाता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, भूसंधि। फोर्थ क्वेश्चन, विश्व की 80% से अधिक जनसंख्या निवास करती है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ASIA व AFRICA में।
अब देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन, अटलांटिक महासागर में अनेक पोताश्रय एवं पत्तन हैं क्योंकि? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, अटलांटिक महासागर की तटरेखा अधिक छिछली है। सिक्स्थ क्वेश्चन, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? इसका करेक्ट आंसर है option A Andes. Seventh question, विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अमेज़न नदी बेसिन। एट्थ क्वेश्चन, संसार में किस महाद्वीप पर सबसे कम जनसंख्या है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। अब देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन, यूराल पर्वत अलग करते हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी ASIA और EUROPE को। क्वेश्चन नंबर टेन, मनौकी पर्वत हवाई द्वीप सागर की सतह के नीचे स्थित है और इसकी ऊंचाई एवरेस्ट पर्वत से भी अधिक है। यह निम्नलिखित महासागरों में से किस में स्थित है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी प्रशांत महासागर। इलेवेंथ क्वेश्चन, मेयान ज्वालामुखी पर्वत स्थित है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी फिलीपींस में।
अब देखते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन, निम्न में से कौन शांत ज्वालामुखी का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए किलिमंजारो।
अब देखते हैं थर्टींथ क्वेश्चन, ड्रैकेंसबर्ग पर्वत निम्न में से कहाँ स्थित है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी दक्षिण AFRICA. फोर्टीन्थ क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। इसका करेक्ट आंसर है option B Canberra. Question number fifteen, महासागर पृथ्वी पृष्ठ के अधिकांश भाग को आवृत करते हैं जो है लगभग। इसका करेक्ट आंसर है option A three by four. Sixteenth question, Cotopaxi एक जागृत ज्वालामुखी है जो स्थित है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी एंडीज में।
अब देखते हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जैव मंडल का अजैविक घटक नहीं है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कवक यानी फंजाई। एटीन्थ क्वेश्चन, गंगा नदी निकलती है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी गंगोत्री ग्लेशियर से। नाइनटीन्थ क्वेश्चन, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र। अब देखते हैं ट्वेंटियथ क्वेश्चन, वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के नज़दीक है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर है option B stratosphere. Twenty second question, वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है? ये फिर से रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर है क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर।
अब देखते हैं ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए माउंट केटू। इसको गुडविन ऑस्टिन नाम से भी जाना जाता है। अब देखते हैं ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मध्यमंडल यानी मीसोस्फीयर। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, विश्व ऊष्मायन के लिए निम्न में से कौन एक कारक है? यानी ग्लोबल वार्मिंग के लिए इसमें से कौन सा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए वाहनों से निकलती गैसें। अब देखते हैं ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन, पेड़ पौधे प्रदूषण को हटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड।
अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, अटलांटिक महासागर के विषय में निम्नलिखित तथ्य पढ़ें। ए, यह अंग्रेजी के अक्षर एस के आकार का है। बी, इसकी तटरेखा सरल रेखीय व निर्बाध है। सी, व्यापारिक दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सत्य हैं? दिए हुए स्टेटमेंट में से स्टेटमेंट ए और सी सही है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल ए तथा सी। तो फ्रेंड्स, आज हमने देखा पृथ्वी के परिमंडल यानी REALMSOFEARTH, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको सारे वीडियोस मिलते रहें। Thanks for watching.